नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं आपके साथ अंकिता। आईपीएल मेगा ऑक्शन से पहले टीम में कई सारे बदलाव देखने को मिल रहे हैं। अब मुंबई इंडियंस को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस ने अपने नए हेड कोच का ऐलान कर दिया है। Mahela Jayawardene टीम के नए हेड कोच होंगे। आपको बता दें इससे पहले भी Mahela Jayawardene जो हैं वो मुंबई इंडियंस के टीम में हेड कोच के तौर पर काम कर चुके हैं। साल 2017 से लेकर 2022 तक उन्होंने इस टीम का हिस्सा थे और साथ ही साथ आपको बता दें तो हेड कोच के तौर पर उनकी टीम जो है वो तीन दफ़ा मैच को अपने नाम कर पाई थी। साल 2017, 2019 और 2020 में मुंबई इंडियंस ने ट्रॉफी जीती थी। उसके बाद से एक अरसा हो गया मुंबई इंडियंस को मैच जीते हुए। खासकर ये बात इसलिए सबसे ज़्यादा हो रही है क्योंकि हार्दिक पांड्या को लेकर बातें हो रही है। हार्दिक पांड्या को जब से कप्तानी सौंपी गई है उसके बाद से मुंबई इंडियंस का जो ग्राफ है बहुत डिप हुआ है। चौदह मैचेस खेले गए थे इस सीजन में, यानी कि साल 2024 में, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ चार मैचेस में जीत हासिल हुई थी मुंबई इंडियंस को और पहली टीम बन गई थी प्लेऑफ से बाहर होने वाली। तो मुंबई इंडियंस का ग्राफ बहुत ज्यादा घट गया था। अब ये खबरें आ रही हैं कि क्या रोहित शर्मा मुंबई इंडियंस के कप्तान फिर से होंगे। बातें इसलिए उठ रही हैं क्योंकि यहाँ पर मार्क बाउचर जो कि मुंबई इंडियंस के हेड कोच थे, अब उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। Mahela Jayawardene जो है एक बार फिर से नए हेड कोच के तौर पर आपको नजर आएंगे। तो क्या हार्दिक पांड्या को मुंबई इंडियंस के कप्तानी से हटा दिया जाएगा? क्योंकि जब यहाँ पर मार्क बाउचर थे उसी वक्त हार्दिक पांड्या को टीम की कमान सौंपी गई थी। तो क्या अब एक बार फिर से कमबैक यहाँ पर Mahela Jayawardene का हो गया है, तो क्या यहाँ पर रोहित शर्मा एक बार फिर से कमबैक कर पाएंगे? क्योंकि रोहित शर्मा ने हाल फिलहाल में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अपने नाम किया था और आईपीएल रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो पांच बार रोहित ने आईपीएल की ट्रॉफी मुंबई इंडियंस को दिलाई है, तो वो भी भरोसा एक कप्तान के तौर पर उन्होंने टीम को दिया है। हार्दिक पांड्या की बात करें तो हार्दिक पांड्या ने भले ही गुजरात टाइटंस के लिए ट्रॉफी दिलाई थी, पहली बार डेब्यू करते ही उन्होंने मैच को अपने नाम किया था और पहली बार गुजरात टाइटंस ने ट्रॉफी अपने हाथ जो है वो हार्दिक पांड्या ने दिलाई थी। तो हार्दिक पांड्या का वहां पर बहुत अच्छा रोल था, लेकिन जब से उन्होंने हाथ थामा है मुंबई इंडियंस का उसके बाद से उनकी समस्याएं और भी ज़्यादा बढ़ गई हैं। सबसे ज़्यादा तो फैंस काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हो रहे हैं, क्योंकि फैंस की बात की जाए तो दो गुटों में यहाँ पर फैंस बढ़ गए हैं, एक तो हार्दिक पांड्या के फेवर में, एक हार्दिक पांड्या के अगेंस्ट में। क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं कि हार्दिक पांड्या जब गुजरात की टीम का हिस्सा थे तभी वो बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन मुंबई में इस तरीके से आना उनका, और ये भी कहा जा रहा था कि आ, आ, एक अमाउंट के तौर पर वो कहीं ना कहीं फैंस को भी बहुत ज़्यादा हिट किया और उसके बाद से हमने देखा कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी मुंबई इंडियंस की जो फैन फॉलोइंग थी बहुत ज़्यादा घट गई थी। तो अब देखिए आपके हिसाब से क्या लगता है कि क्या यहाँ पर Mahela Jayawardene का एक बार फिर से कमबैक करना शुभ संकेत होंगे मुंबई इंडियंस के लिए, रोहित शर्मा फैंस के लिए? क्योंकि ये कह, मतलब कहने में यह आ रहा है कि रोहित शर्मा एक बार फिर से मुंबई की कमान संभालते नजर आएंगे। आपके हिसाब से क्या लगता है कि क्या हार्दिक पांड्या को मुंबई इंडियंस का साथ छोड़ना पड़ेगा? क्या एक बार फिर से रोहित शर्मा जो है वो मुंबई के नए कप्तान हो जाएंगे? कमेंट करके फटाफट से बताइए। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि भी खबर मिस ना होने पाए।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।